अगर आप coaching institute जो है वो चलाते हैं या फिर आप मार्केटिंग जो है वो देखते हैं वहाँ की, तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको एक complete social media marketing strategy जो है वो आपके साथ शेयर करी है, जिससे आप अपने coaching institute को जो है ऑनलाइन ग्रो कर सकते हो। तो हमारा यहाँ पर जो है जो coaching institute हो सकता है उसका पढ़ाने का मॉड्यूल वो ऑनलाइन भी हो सकता है या ऑफलाइन भी हो सकता है या फिर दोनों मिलाकर भी हो सकता है कि आप क्लास में ही पढ़ा रहे हैं, साथ में आप जूम वगैरह या वेबएक्स पर भी पढ़ा सकते हैं। तो हमारा मेन फोकस जो है वो रहेगा seo पर और ब्रांडिंग पर, लीड जनरेशन पर और कंटेंट मार्केटिंग पर। तो सबसे पहले बात आती है seo की। तो आपने जो है seo में सबसे पहले आपने अपने coaching institute के रिगार्डिंग जो भी आपके कोर्सेज हैं कैटेगरी वाइज उनका जो है कीवर्ड जो है वो सिलेक्ट करने हैं। मतलब आपने जो है कीवर्ड एनालिसिस करना है और कीवर्ड एनालिसिस आपका अगर मान के चलिए आपकी सिटी लेवल पर coaching institute है तो उस सिटी वाइज के कीवर्ड भी आप डालेंगे। अगर आपका स्टेट वाइज है तो स्टेट वाइज के कीवर्ड भी आप एंटर करेंगे। तो आप जो है अच्छे से कीवर्ड एनालिसिस करें, then उसके बाद जो है आप अपनी वेबसाइट जो है वो डिज़ाइन करें। वेबसाइट आपकी 5 पेज की भी हो सकती है और आपके बजट पे भी डिपेंड करती है कि जितना आपका बजट होगा आप उतनी वेबसाइट जो है वो बना सकते हैं उतने पेजेस की। लेकिन आपने जो है कीवर्ड एनालिसिस के बाद ही अपनी वेबसाइट बनानी है ताकि जो कीवर्ड्स आपके जो स्टूडेंट सर्च कर रहे हैं उन कीवर्ड्स पर जो है आपके पेजेस जो है वो बने हुए हों। साथ में आप अपनी वेबसाइट में एक ब्लॉग का पेज भी रखेंगे ताकि जो कंटेंट आपके स्टूडेंट सर्च कर सकते हैं वो कंटेंट आपका ब्लॉग की फॉर्म में भी अवेलेबल हो आपकी वेबसाइट पर। उसके बाद बात आती है link building की। तो जो वेबसाइट जो है मतलब कि coaching institute के रिगार्डिंग हो, एजुकेशन के रिगार्डिंग हो, वहाँ पर आपने जो है अपने आर्टिकल और ब्लॉग जो है वो पब्लिश करने हैं ताकि आपकी link building हो सके। उसके बाद आप कोरा मार्केटिंग भी कर सकते हैं। किसी ने क्वेश्चन वगैरह पुटअप किया है कहीं पर तो आप उनके रिप्लाई दे सकते हैं और वहां पर आप अपनी प्रोफाइल जो है वो शेयर करके आ सकते हैं कि आपको अगर बेस्ट इंस्टीट्यूट चाहिए इस फील्ड में तो ये है, आप हमारे पास जो है विजिट करिए। इसी तरह से जो है आप अपने जो ब्लॉग्स लिखते हैं उसी तरह से आप जो है लिंक्डइन में आर्टिकल डाल सकते हैं और वो आर्टिकल जो है वो गूगल पे डायरेक्टली रैंक भी होते हैं। तो आपने लिंक्डइन के आर्टिकल भी लिखने होंगे ताकि आपके आर्टिकल जो है वो रैंक हो सके। इसके बाद बात आती है local seo की। तो local seo में आपने अपने प्रोफाइल जो है वो जस्ट डायल पर भी बनानी है, साथ में आपने इंडिया मार्ट पर भी बनानी है। और आपका अगर coaching institute जो है वो एक सिटी ओरिएंटेड है तो आपने सिंपली जो है अपने जो लोकल लिस्टिंग साइट्स होती हैं उन पर भी जो है आपने अपनी लिस्टिंग बनानी होती है। और जो हर एक coaching institute होता है वो अपनी सिटी को टारगेट तो करता ही है, तो आपने जो है जितनी भी लोकल लिस्टिंग साइट्स हैं उन पर अपनी प्रोफाइल बनानी है।
Then आपने सबसे जो मेन काम है, जो मेजर रोल करता है local seo, वो है गूगल my business. तो गूगल my business पर आपने अपनी प्रोफेशनल लिस्टिंग बनानी है। वहाँ पर आप अपने प्रोडक्ट के जगह पे आप अपने जो आपके कोर्सेज हैं उनको मेंशन कर सकते हैं, उनका प्रोस्पेक्टस वगैरह शेयर कर सकते हैं। साथ में आप अपने वहाँ पर जो ऑफर्स हैं, जो अपडेट्स हैं, सारी चीज़ें गूगल my business पर आप शेयर करेंगे। और यहाँ पर आपने अपना एक मोबाइल नंबर भी वेरीफाई कराना होगा ताकि कोई भी स्टूडेंट अगर यहाँ पे क्वेरी करना चाहता है तो वो उस नंबर पर क्वेरी कर सके। साथ में आपने अपने स्टूडेंट से और अपने जो स्टूडेंट्स के पेरेंट्स वगैरह हैं उनसे यहाँ पर रिव्यूज़ लेने हैं। जितने रिव्यूज़ आपके, जितनी रेटिंग अच्छी होगी उतना ही आपका गूगल my business की जो प्रोफाइल है वो सिटी में टॉप पर रैंक करेगी। सपोज that किसी ने अगर सर्च किया best coaching institute in Haldwani, तो वहाँ पर वही प्रोफाइल अच्छा आता है जिसका ऑप्टिमाइजेशन सबसे बेहतर होता है। इसके बाद बात आती है paid advertisement की। तो paid advertisement आप जो है वो दो तरह से कर सकते हैं। इसमें पहला है गूगल एड्स, दूसरा है फेसबुक एड मैनेजर। तो गूगल एड्स आप जब बनाएंगे उसमें आप जो है सर्च कैंपेन बना सकते हैं। सर्च कैंपेन में आप ट्रैफिक पे भी ऐड चला सकते हैं, साथ में आप जो है लीड जनरेशन भी कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपने जो हमने कीवर्ड एनालिसिस किया था उन्हीं कीवर्ड पर आपने जो है अपना सर्च कैंपेन बनाना होगा ताकि आपकी टारगेट ऑडियंस जो आपको सर्च कर रहा हो कीवर्ड वही जो है आपके ऐड को देख सके और वो आपके वेबसाइट या लैंडिंग पेज पे पहुंच के आपसे कॉन्टैक्ट कर सके। इसके बाद बात आती है फेसबुक एड मैनेजर की। तो यहाँ पर आप जो है इंस्टाग्राम और फेसबुक पर जो है ऐड चलाएंगे, लेकिन इससे पहले आपने अपना एक बायर पर्सोना बनाना होगा। बायर पर्सोना इस तरह से कि आपकी टारगेट ऑडियंस कौन होगी। जैसे कि मान के चलिए आपकी एज कितनी होगी, मतलब कि जिनको आप अपना ऐड दिखाना चाहते हैं, किस एज ग्रुप के आपके स्टूडेंट्स होंगे। अगर उनके पेरेंट्स वगैरह को भी आपको टारगेट करना है तो सपोज जैसे कि मान के चलिए 13 साल से 17 साल के जो स्टूडेंट्स हैं या बच्चे हैं उनके पेरेंट्स को आप ऐड दिखाना चाहते हैं तो उनका वहाँ पर आप जो है बायर पर्सोना बनाओगे। साथ में आप जो है पोस्ट की फॉर्म में भी जो है रीच ऐड चला सकते हो, जिसमें आपकी एक प्रमोशनल पोस्ट बनी हो जिसमें एडिशनल ओपन या फिर आपके कोर्स का नाम लिखा हो, उसकी फ़ी वगैरह पूरी डिटेल्स वगैरह आपकी कोचिंग इंस्टीट्यूट के बारे में भी लिखा हो। Then आप अपने टारगेट ऑडियंस को दिखा सकते हो। सेम सिनेरियो में आप जो है अपना एक वीडियो ऐड भी बना सकते हो, जैसे कि आपकी पूरा उसमें ओवरव्यू होगा कोचिंग इंस्टीट्यूट का कि कोचिंग इंस्टीट्यूट किस तरह से बेहतर है, इसके अचीवमेंट्स क्या क्या हैं, कितने पासिंग मार्क्स है, जो भी रिजल्ट वगैरह होता है पूरा ओवरव्यू वगैरह आप सारा बना करके जो है अपनी टारगेट ऑडियंस को दिखा सकते हो, ताकि लोग उससे जो है इन्फ्लुएंस हो सकें और आपके वीडियो ऐड को देखकर वो आपसे कॉन्टैक्ट करें। या फिर आप इससे जो है लीड जनरेट भी कर सकते हो, साथ में आप अवेयरनेस भी कर सकते हो। इसके बाद बात आती है कंटेंट मार्केटिंग की, जहां पर हम लोग जो है कंटेंट अपलोड करके, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया या फिर यूट्यूब हो गया, वहां पर कंटेंट अपलोड करके अपनी मार्केटिंग करते हैं। तो यहाँ पे मेनली काम करता है हमारा सोशल मीडिया। तो यहाँ पर हम लोग जो है पोस्ट की फॉर्म में कंटेंट डाल सकते हैं, जिसमें हमारी प्रमोशनल पोस्ट हो सकती हैं, फेस्टिवल पोस्ट हो सकती हैं, जैसे फेस्टिवल का कोई क्रिएटिव बना दिया, अगर आपके इंस्टीट्यूट में कोई भी इवेंट हो रहा है, कोई भी कल्चरल एक्टिविटी हो रही है, या फिर मान के चलिए कोई जयंती वगैरह है, वहाँ पर आपने उनकी पोस्ट बनानी है तो वो सब पोस्ट आप यहाँ पर डाल सकते हैं। साथ में आप जो है वीडियोस की फॉर्म में लॉन्ग वीडियोस भी बना सकते हो और आप शॉर्ट और रील्स में जो है अपने मान के चलिए कैटेगरी वाइज, जैसे कि कोई आपका कोर्स वगैरह है उससे रिलेटेड जो है आप अपनी रील्स और शॉर्ट भी बना सकते हो। मोटिवेशनल कोर्स डाल सकते हो, जैसे कि मान के चलिए कोई जैसे कि जेईई मेंस वगैरह के अगर आप प्रिपरेशन कराते हो तो उससे रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियो डाल सकते हो, रील्स वीडियोस डाल सकते हो। साथ में आप यहाँ पर जो स्मॉल कंटेंट होता है वो रील्स में, जैसे कि टीचिंग मटेरियल होता है, छोटे छोटे जो आपके मान के चलिए जो मटेरियल होता है स्टडी का, वो आप रील्स में डाल सकते हो। साथ में आप लॉन्ग फॉर्म में जो है वो यूट्यूब पर भी अपना कंटेंट अपलोड कर सकते हो एज ए कोर्स टाइप, ताकि जो बच्चे आपके मान के चलिए क्लासेज ज्वाइन नहीं करे हैं वो आप आपका यूट्यूब पे पढ़ सकें। साथ में आप वेबिनार तो आप चला ही रहे हो, साथ में वो भी आप कर सकते हो, वो तो आपका ऑनलाइन मॉड्यूल है। लेकिन यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ आपके जैसे कि यूट्यूब चैनल के बारे में, तो वहाँ पर भी आप जो है कंटेंट डालोगे, जैसे कि फिजिक्स वाला करते थे उस तरह से आपने जो है अपना कंटेंट डालना है। जैसे कि मान के चलिए जैसे कि एग्जाम आने वाले हैं तो एग्जाम से 3 महीने पहले आप क्रैश कोर्स लॉन्च कर सकते हो हर किसी सब्जेक्ट का जो जो आप पढ़ा रहे हो। उससे क्या होगा कि वो बच्चे आपको जो है फॉलो करेंगे जो लोग मान के चलिए आपको मतलब कि यूट्यूब वगैरह पर देखते हैं। आप अपने पूरे कोचिंग इंस्टीट्यूट का जो है जो ओवरव्यू वीडियो बनाया है आपने, वो ओवरव्यू वीडियो बनाकर भी अपने सोशल मीडिया पे डाल सकते हो। साथ में आप जो है पेरेंट्स के और स्टूडेंट के टेस्टिमोनियल वगैरह भी रिकॉर्ड करोगे ताकि आपका इससे ट्रस्ट बिल्ड हो सके। साथ में आपने जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम के क्वेश्चन पेपर्स होते हैं वो भी आप सोल्व करके अपना यूट्यूब पर अपने सोशल मीडिया पे अपलोड करोगे ताकि लोग जो है वहाँ से आपको फॉलो करने लग जाएं। तो इस तरह से आपकी ब्रांड बिल्डिंग काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और ब्रांड बिल्डिंग के लिए एक होता है अचीवमेंट्स, मतलब कि आपके कोचिंग इंस्टीट्यूट से जो भी टॉपर्स हैं या जो भी अचीवमेंट किसी भी तरह का हुआ है वो आप अपनी सोशल मीडिया पर शेयर करोगे। इसके बाद बात आती है telegram और whatsapp business की। तो अगर आप telegram पर जा रहे हैं तो आपने telegram पर अपना चैनल बनाना होगा। वहां पर आप कोई भी कोर्स मटेरियल अगर क्लास के बाद अगर प्रोवाइड कराना चाहते हैं तो वहां पर प्रोवाइड करा सकते हो। साथ में आप whatsapp business को भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि हर किसी बैच का आप अलग से बैच बनाओगे, कोई भी मटेरियल आपने प्रोवाइड कराना है क्लास के बाद तो वो वहाँ पर प्रोवाइड करा सकते हो, कोई भी अपडेट वगैरह आप वहाँ पर उनको दे सकते हो। इसके बाद बात आती है WhatsApp and SMS marketing की। तो व्हाट्सएप मार्केटिंग और SMS marketing यहाँ पर मान के चलिए आपके पास स्टूडेंट्स का डेटा है जो आपने कॉलेजेस और स्कूल वगैरह से लिया है, आप उसके बाद जो है उन लोगों को टारगेट कर सकते हो, आप अपने उनको कोर्सेज दिखा सकते हो, अपनी स्कीम्स वगैरह दिखा सकते हो। अगर आपके यहाँ पर कोई स्कॉलरशिप वगैरह का अपडेट है वो सब आप उनको भेज सकते हो ताकि वो लोग आपके कोचिंग में एडमिशन ले सकें और आपके साथ इंटरेक्ट कर सकें। इसके बाद बात आती है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग की। तो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग में आप जो है यूट्यूबर्स को भी ले सकते हो, उसमें ब्लॉगर हो सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर जो लोग रील बनाते हैं उनको भी आप इंक्लूड कर सकते हो। लेकिन अगर आपका कोचिंग इंस्टीट्यूट सिटी लेवल पर है तो आप सिटी लेवल के अपनी सिटी के ही जो है वो इन्फ्लुएंसर देखोगे। साथ में अगर आपका स्टेट लेवल पर है तो उस तरह के आपने इन्फ्लुएंसर देखने होंगे। आपने जो है एक स्क्रिप्ट बनानी होगी कि इस स्क्रिप्ट को जो है आपने बोलना है और अपने जो है इंस्टाग्राम पर या अपने यूट्यूब पर जो है उसको अपलोड करना है। तो इससे क्या होगा, आपका ओनली अवेयरनेस होगा ताकि वो लोग आपकी स्क्रिप्ट को बोल करके आपकी अवेयरनेस कर रहे हैं, इसके लिए आपको उनको पे भी करना होगा। तो इस तरह से भी आप इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के थ्रू अपनी जो है वो अवेयरनेस कर सकते हैं। इस तरह से जो है आप अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट को जो है ऑनलाइन ग्रो कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर करें। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज digiphlox से लेना चाहते हैं तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप इस पूरी कंप्लीट स्ट्रेटजी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, वहां से मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।